संस्कृत साहित्य के इतिहास में महाकाव्य साहित्य जो है, महाकाव्य साहित्य बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये महाकाव्य किस तरह से लिखा जाता है, इसमें क्या होते हैं, क्या नहीं होते, किस तरह से इसकी रचना की जाती है, कितने भागों में विभक्त होता है, ये सब महाकाव्य में बताया गया है, जो संस्कृत साहित्य के इतिहास का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और हमेशा यह दस नंबर का आता है, पेपर में पूछा जाता है। आइए देखते हैं महाकाव्य किसे कहते हैं। महाकाव्य जो होता है वो शब्दों के द्वारा किसी भी किसी विषय का, शब्दों के द्वारा किसी विषय का आकर्षण विवरण देना या चित्रण करना काव्य है। काव्य क्या होता है, जैसे हम महाकाव्य तभी लिखा जाए जब पहले काव्य, काव्य जो होता है वो छोटी चीज़ें होती हैं, महाकाव्य जो विस्तृत चीज़ें विस्तार पूर्वक पूरा वर्णन किया जाए उसे महाकाव्य कहते हैं। तो कहने का मतलब यह कि शब्दों के द्वारा किसी विषय का आकर्षण विवरण देना या चित्रण करना काव्य है। काव्य सब संस्कृत भाषा में बहुत प्राचीन है, जिसे कवि के कर्म के रूप में जाना जाता है। जो है काव्य क्या होता है, वो कवि के कर्म के रूप में जाना जाता है। और कहने का मतलब ये हुआ कि अगर हम देखें तो वाल्मीकि से कालिदास तक, यानी कि पहली शताब्दी से से लेकर डेढ़ सौ ईस्वी तक के हम देखें तो यहाँ तक काव्य कला की शताब्दियाँ लग गई आने में, पर जो काव्य था इतना विकसित हो चुका था कि वो महाकाव्य का रूप ले चुका था। तो महाकाव्य किस तरह से लिखे जाते हैं, महाकाव्य में क्या क्या होता है, अभी हमने, क्योंकि पहले हम काव्य लिखते हैं, छोटी चीज़ें लिखते हैं, फिर बृहद चीज़ें लिखते हैं, बृहद चीज़ें लिखते हैं। इसी के ध्यान में रखते हुए पहले काव्य के बारे में बताया गया। काव्य जो होता है वो आकर्षण विवरण देना, चित्रण करना और उसी को विस्तार पूर्वक लिखना, उसे महाकाव्य कहते हैं। तो महाकाव्य लिखने के लक्षण क्या क्या होते हैं वो आप दे, मैं बताने जा रहा हूँ। देखिए, पहला जो है, अगर कहें हम कि क्या क्या चीज़ें ध्यान रखनी होती हैं, ध्यान रखनी होती है इसमें देखो, पहला तो कथानक होता है, जो कथन जो होता है कि जो घटना लिख रहा होता है, कथानक कहानी जो लिख रहा होता है वो वो चीज़ें हो गई। दूसरा क्या होना चाहिए, दूसरा जो होता है नायक होना चाहिए। नायक यानी कि हीरो, जिसके बारे में आप प्रदर्शित करेंगे, जिसको मुख्य भूमिका देंगे, दूस नायक हो गया। और तीसरा जो होता है वो रस से संबंध बातें हैं। रस से संबंध यानी कि उसमें किस तरह के रस हैं, किस तरह के गुण धर्म आपके बताए गए हैं, वो सारी चीज़ें होती हैं। महाकाव्य के औपचारिक लक्षण होते हैं। इसके जो होते हैं ना औपचारिक लक्षण होते हैं, कुछ पॉइंट बताए गए हैं, आप कहीं भी पढ़ेंगे उसमें पॉइंट ही बताए गए हैं जो महाकाव्य के लक्षण के रूप में हैं। जैसे पहला जो पॉइंट है वो होता है कि सर्गों में विभक्त होना चाहिए। सर्गों मतलब जैसे हम अध्याय पढ़ते हैं तो वो एक ही चीज़ को अलग अलग अध्याय में बांटा जाता है। तो जो ये महाकाव्य है यह सर्गों में विभक्त होता है। सर्गों में एक ही छंद का प्रयोग रहता है, किंतु अंत में छंद परिवर्तित हो जाता है। कहने का मतलब कि जितने भी हम हम चीज़ें लिखते हैं उसमें एक ही छंद का प्रयोग किया जाता है, चाहे वह गायत्री छंद हो, जैसे मंत्र में छंद, अनुष्टुप आदि सारी चीज़ें छंद होते हैं, जैसे रामायण में अनुष्टुप छंद है अधिकतर। तो इसी तरह जो छंद होते हैं वो छंद रखे जाते हैं और लास्ट में आप छंद बदल सकते हैं। तो पहला क्या होगा कि यह सर्गों में विभक्त होता है, छंद रखे जाते हैं जो, और तीसरा जो हो गया वो न्यूनतम जो सर्गों की संख्या होती है ना, जो विभाजन होता है वो आठ हो सकता है, कम से कम आठ हो, इसीलिए महाकाव्य कहा जाता है। आठ अध्याय समझ रहे हो, एक चीज़ का आठ अध्याय बहुत वृहत हो गया।
तो यही है कि आठ रखी जाती है सर्गों की संख्या। महाकाव्य के अंत में सर्ग के अंत में भावी कथा का वर्णन होता है। महाकाव्य के अंत में और सर्ग के अंत में भावी कथा का वर्णन किया जाता है। चौथा था ये पॉइंट। और पांचवा पॉइंट जो है, महाकाव्य के आरंभ में नमस्कार, आशीर्वचन या सीधा स्तुति निर्देश रहता है। कहने का मतलब यह है कि मंगलाचरण जो है, प्रार्थना करते हैं कि हम हे भगवान मैं तुम्हारी स्तुति करता हूँ, आप हमें ज्ञान दें, बल बुद्धि दें। उसी तरह महाकाव्य में किसी देवता की उपासना की जाती है। और जो छठा पॉइंट है, कथावस्तु में चतुर्वर्ग अर्थात धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष का वर्णन होता है। यहाँ बहुत अच्छी बात है, कथावस्तु में चतुर्वर्ग का वर्णन बहुत जरूरी है कि धर्म क्या है, उसका अर्थ क्या निकल रहा है, काम क्या कर रहे हैं हम, मोक्ष प्राप्ति का, उसमें से किसी एक फल की प्राप्ति अंत में दिखाई जाती है। हाँ, बहुत अच्छी बात है कि जो कथानक जो होता है वर्क कर रहा था उसके फल की प्राप्ति बहुत जरूरी है, वो अंत में होता है। महाकाव्य में निम्नलिखित विषयों का यथासाध्य वर्णन रहता है। हाँ सही बात है, कुछ में कुछ पर्टिकुलर चीज़ें होती हैं जिसमें वर्णन करना बहुत ही ज़रूरी है, बिकॉज ये महाकाव्य होता है। तो पहला जो होता है संध्या, सूर्य, चंद्र, रात्रि, गोधूली बेला, जो मतलब शाम कहते हैं, हाँ वो गोधूली बेला जब सूर्य ढल रहा होता है, अंधकार, दिन, प्रभात, सुबह, सुबह जिसे हम उषा की किरण कहते हैं, मृगया, पर्वत, ऋतु, वन, सागर, युद्ध, स्थान, विवाह, मंत्रणा, पुत्र जन्म, उन्नति प्राप्त यानी कि फल प्राप्ति। तो ये जो सातवां पॉइंट था बहुत ही महत्वपूर्ण था। आठवां जो पॉइंट है, ग्रंथ का नाम कवि, कथानक, नायक या प्रतिनायक के नाम से रखा जाता है। जो महाकाव्य का नाम रखा जाता है या तो वह कवि के नाम से रखा जाता है जो लिखता है, या फिर कथानक, कथानक क्या कि जो घटना, जिसकी घटना है, या किसी की जैसे रियल की कोई घटना हो सकती है या फिर ये काल्पनिक भी हो सकती है। नायक, नायक या आप जिसे मतलब मान रहे हैं, हीरो बनाना चाहते हैं, मुख्य भूमिका में रखना चाहते हैं, वो नायक। और कथानक जिसकी घटना है, कभी कभी जो लिख रहा है। प्रतिनायक जो हो गया उसके साथ में जो मतलब जैसे जो कोई सपोर्टिंग रोल करते हैं, या जैसे उसकी सहपाठिनी जो होती है, अपोजिट सेक्स जो रोल कर रहे होते हैं, उनके नाम से भी रखा जा सकता है। जैसे ध्यान देने वाली बात है। और नौवां जो है, सर्गों का नाम कथानक के आधार पर दिया जाता है। हाँ, अधिकतर जो सर्ग होते हैं ना, जो सर्ग में विभक्त होता है, चार सर्ग, पाँच, मतलब मिनिमम आठ होते हैं, मैक्सिमम कितने भी हो सकते हैं, सोलह, सत्रह, बत्तीस सर्ग में बहुत बहुत बड़े बड़े महाकाव्य लिखे गए हैं। कालिदास के महाकाव्य आप पढ़ेंगे तो बहुत बड़े बड़े हैं। <clears throat> तो यही जो सर्ग है, जो सर्ग जैसे हर चैप्टर वाइज होते हैं, उसके नाम वो कथानक के आधार पर लिखे जाते हैं कि यार हो सकता है इसमें किसकी कहानी है, कवि क्या कहना चाह रहा है, तो उसके अनुसार रखे जाते हैं। कथानक की दृष्टि से महाकाव्य किसी प्रसिद्ध या ऐतिहासिक घटना पर आश्रित होते हैं। काल्पनिक इतिवृत्त का अवकाश इसमें नहीं होता। हाँ देख लो, सही कहा था मैंने कि यार इसमें जो काल्पनिक ना ये नहीं होता महाकाव्य में। अधिकतर जो चीज़ें होती हैं वो आश्रित होती हैं काल्पनिक, मतलब ऐतिहासिक घटना पर आश्रित होती हैं। मतलब पुरानी जो घटनाएँ होती हैं किस तरह से चली आ रही है, राजाओं महाराजाओं की वंशावलियाँ आ रही होती हैं, उस पर लिखा जाता है, क्योंकि उसमें बहुत सारी पीढ़ियाँ होती हैं। जैसे आप स्वप्नवासवदत्तम पढ़ेंगे, ये ये बहुत बहुत अच्छा है। स्वप्नवासवदत्तम पढ़ेंगे तो आप उसमें आपको समझ में आ जाएगा, उसमें बहुत सारी पीढ़ियाँ होती हैं। मनु से काल से लेकर दिलीप तक अधिक राजाओं के बारे में बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो ये थे महाकाव्य साहित्य को पढ़ने के कुछ पॉइंट, लिखने के कुछ पॉइंट। अगर आप भी महाकाव्य लिखना चाहते हैं, अब देखो अगर पेपर में आता है तो यही आप दस पॉइंट लिख दीजिए, नौ पॉइंट लिख दीजिए, जितने भी हैं, और हर पॉइंट को थोड़ा बड़ा करके लिखिए, अपने से जोड़ करके लिखिए। हंड्रेड परसेंट बता रहा हूँ, इससे बाहर आ, कम से कम दस में आठ नंबर तो आपको मिल ही जाएंगे या दस में दस ही मिलेंगे। इससे बाहर लिखना यानी कि फालतू की चीज़ लिखना है, तो आप इसे ध्यान रखिएगा। और महाकाव्य साहित्य, महाकाव्य साहित्य के आठ दस पॉइंट थे और यही थे। कथानक, एक बात ध्यान रखना कि इसमें जो घटना होती है ऐतिहासिक घटना पर आश्रित हो सकती है, या फिर किसी कवि की मतलब दृष्टि से महाकाव्य किसी प्रसिद्ध की ऐतिहासिक घटना ही होती है, ऐतिहासिक घटना ही होती है ये कहिए।